हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई हो बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम लोग देखने वाले हैं कारक चिन्ह आधारित अभी तक के विभिन्न आयोग द्वारा पूछे गए अति महत्वपूर्ण प्रश्न संग्रह को, जिसमें हम लोग अभी तक जितने भी प्रश्न आयोग के द्वारा पूछे गए हैं उसको प्रैक्टिस करने वाले हैं। जिसमें आज आपका पहला प्रश्न है, सीमा कुत्ते से डरती है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? अगर आपने कारक जो आपका डिटेल क्लास है उसको देखा होगा, मात्र छः मिनट का है, तो आप ये सारे प्रश्नों के उत्तर बिल्कुल नैनो सेकंड में दे देंगे। लेकिन अगर आपने डिटेल क्लास नहीं देखा होगा तो समस्याएँ होने वाली हैं। तो बताएँगे, सीमा कुत्ते से डरती है, वाक्य में कौन सा कारक है? अपादान कारक, करण कारक, कर्म कारक या संबोधन कारक? फटाफट देंगे जवाब। आप सभी को मैंने बताया था कि जब कहीं पे डरने का भाव आए तब वो कौन सा हो जाता है? अपादान कारक हो जाता है। डरने का भाव अपादान कारक से जो है संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह अगले साल आएगा, इस वाक्य में कौन सा कारक है? वह अगले साल आएगा, इस वाक्य में कौन सा कारक है? अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक या कर्म कारक? और आप सभी को पता है जब किसी चीज़ को आधार बना के काम किया जाता है, जब आधार का बोध हो तब होता है आपका अधिकरण। यहाँ पे कह रहा है कि वह अगले साल आएगा, यानी कि उसने अगले साल को आधार बनाया है। अगर कहता कि वह दस बजे आएगा, वह ग्यारह बजे आएगा, वह छः बजे आएगा, वह दोपहर में आएगा, वह शाम को आएगा, तो भी यहाँ पे आधार बना दिया गया कि मैं इतने बजे इस टाइम इस साल आऊँगा। तो आधार का जब बोध हो तब हो जाता है अधिकरण कारक। नेक्स्ट देखिए, सीमा शीला से ज़्यादा अच्छा गाती है। <clears throat> सीमा शीला से ज़्यादा अच्छा गाती है। आपको बताना है कि इसमें कौन सा कारक है। पहला कह रहा है संप्रदान कारक, दूसरा कह रहा अपादान कारक, तीसरा कह रहा संबंध कारक, चौथा कह रहा अधिकरण कारक। और आप सभी को मैंने बताया था कि जब कहीं पर तुलना का भाव हो, जब कहीं पर कंपेयर करने की बात की जाए तो वो कौन सा कारक होता है? अपादान कारक होता है बच्चा लोग। इसीलिए डिटेल क्लास पहले पढ़ाती हूँ ताकि आप लोग अपने दिमाग को चेक कर सकें कि आपने कितना गेन किया था। तो यहाँ पे आ रहा है तुलना की भाव, तो कौन सा कारक है? अपादान कारक है। हे राम तुम कहाँ हो, वाक्य में कौन सा कारक है? संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक या अपादान कारक? फटाफट देंगे जवाब बच्चा लोग, बिल्कुल नैनो सेकंड में उत्तर आना चाहिए आप लोगों का। हे राम तुम कहाँ हो, संबोधन कारक, संबोधित किया जा रहा है राम को कि आप कहाँ हैं, संबोधन कारक। राजा सेवक को कंबल देता है, वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा कारक है? पहला है कर्म कारक, दूसरा है संबंध कारक, तीसरा है संप्रदान कारक और चौथा है कर्ता कारक। आपको बताना है राजा सेवक को कंबल देता है, इसमें कंबल रेखांकित है, आपको बताना इसमें कौन सा कारक है जो इसमें छुपा हुआ है। तो आप सभी को पता है राजा ने कंबल दिया सेवक को, तो इसमें राजा जो है प्रदान कर रहा है सेवक को कंबल, इसमें है आपका संप्रदान, चूँकि राजा ने दिया है कंबल सेवक को, तो को और के लिए जब सम आए तो वो क्या हो जाता है, आपका संप्रदान कारक हो जाता है। हालांकि कर्म में भी को आता है, लेकिन यहाँ पे जो राजा है वो किसी को मदद कर रहा है, सहायता कर रहा है और उसको कुछ प्रदान कर रहा है, इसीलिए यहाँ पे क्या हो गया, संप्रदान कारक हो गया।
गंगा हिमालय से निकलती है, वाक्य में कौन सा कारक है? नैनो सेकंड में उत्तर दीजिए, बहुत आसान है। संबंध कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक या कर्म कारक। तो आप सभी को पता है, जहाँ अलगाव का भाव भाव हो, जहाँ दूर जाने का भाव हो, जहाँ एक दूसरे से बिछड़ने का भाव हो, वहाँ होता है अपादान कारक। दूर जाने का भाव हो, डरने का भाव हो, तुलना की भाव हो, तो क्या हो जाते हैं? सारे अपादान हो जाते हैं। कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं, इस वाक्य में कुर्सी शब्द में कौन सा कारक है? संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक या अपादान कारक। बिल्कुल सेकंड में उत्तर दीजिए बच्चा लोग, डिटेल क्लास में बताया है कि जब कहीं आधार का बोध हो, कुर्सी जी का आ, मतलब कुर्सी किसका आधार है? मास्टर जी का। मास्टर जी का आधार कुर्सी है, वो कुर्सी पे बैठे हैं, आधार जहाँ हो वहाँ हो जाता है अधिकरण कारक। नेक्स्ट देखिए, बच्चे स्कूल से घर गए, बच्चे स्कूल से घर गए में कौन सा कारक है? संबंध कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक या कर्म कारक। फटाफट देंगे जवाब। बच्चे गए स्कूल से घर, यानी कि बच्चे हो गए स्कूल से अलग, हो गए जुदा, हो गए आपका डिफरेंट, यानी कि दो मतलब जो है अलग हो गए तो क्या हो गया? अपादान कारक हो गया। अलग होना हो, डरना हो, तुलना हो, क्या हो जाता है आपका अपादान कारक। राकेश को पानी से डर लगता है, वाक्य में कौन सा कारक है बच्चा लोग? नैनो सेकंड में उत्तर आना चाहिए बिना देरी के। संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक या अपादान कारक। तो अभी मैंने बताया डरने का भाव हो, तुलना की भाव हो या हो अलग बिछड़ने का भाव, अलग होने का भाव, दूर जाने का भाव, सबका होता है आपका अपादान कारक। माता पिता अपने बच्चों के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, वाक्य में कौन सा कारक है? संबंध कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक या कर्म कारक। तो माता पिता किसके लिए मेहनत कर रहे हैं? बच्चों के लिए मेहनत कर रहे हैं। को के लिए अगर आए तो कौन सा कारक हो जाता है? तो आप सभी को पता है संप्रदान कारक हो जाता है जब को के लिए आ जाए। नेक्स्ट देखिए, राधा रानी से अलग रहती हैं, राधा रानी से अलग रहती है, वाक्य में कौन सा कारक है? संबंध कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक या कर्म कारक। तो आप सभी को पता है राधा रानी से अलग हो चुकी है, दूर हो गए हैं, बिछड़ गए हैं, तो कौन सा कारक होगा? अपादान कारक हो जाएगा। मैं राधा के लिए कपड़े खरीदे, मैंने राधा के लिए कपड़े खरीदे, वाक्य में कौन सा कारक है? संबंध कारक है, संप्रदान कारक है, अपादान कारक है या कर्म कारक है। मैंने राधा के लिए कपड़े खरीदे, को के लिए कौन से कारक में आता है? आप सभी को पता है को के लिए संप्रदान कारक में आता है, तो ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही हो जाएगा। पेड़ से पत्ते गिरे, पेड़ से पत्ती गिरे, पेड़ से फूल गिरे, पेड़ से फल गिरे, पेड़ से टहनी गिरे, पेड़ पेड़ ही गिर जाए, इससे क्या होगा? सब अपादान कारक है, सब दूर हो रहे हैं, अलग हो रहे हैं, बिछड़ रहे हैं। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है। बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, वाक्य में कौन सा कारक है? संप्रदान कारक, अपादान कारक, करण कारक या अधिकरण कारक। बताएँगे बच्चा लोग, बच्चे जाते हैं बस से स्कूल। और आप सभी को मैंने बताया था डिटेल क्लास में, जब कहीं कोई काम किसी की सहायता से, किसी के सहयोग से, किसी की मदद से हो तब होता है करण कारक। और यहाँ स्कूल जाने का जो काम है किससे हो रहा? बस से। यहाँ पे साधन बस है, जब साधन का आता है बोध तब होता है आपका करण कारक। यहाँ पे साधन बस है तो ये लोग बस के साधन से जा रहे हैं, याद रखिएगा। तो साधन क्या है? बस है। तो यहाँ याद रखिएगा कौन सा कारक हो जाएगा? करण कारक हो जाएगा। घनश्याम सीता से सुंदर है वाक्य में कौन सा कारक है? घनश्याम सीता से सुंदर है, संप्रदान है, अपादान है, करण है या अधिकरण है? आप लोगों को बता चुकी हूँ, जब तुलना का भाव हो, डर का भाव हो, अलग होने का भाव हो, तो कौन सा कारक है बच्चा लोग? अपादान कारक है। कितना आसान है, अगर डिटेल क्लास देखा है तो बिल्कुल नैनो सेकेंड में उत्तर आएगा। वाक्य में जिस शब्द से क्रिया के संबंध का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? बताएंगे। जिस वाक्य में जिस शब्द से क्रिया के साथ संबंध का बोध हो, कौन सा कारक होगा? करण कारक, अधिकरण कारक, संबंध कारक या संप्रदान कारक। बहुत ही शानदार प्रश्न है, सब आयोग का पूछा हुआ है। तो याद रखेंगे क्रिया से संबंध की बात कर रहा है, जिसकी संबंध क्रिया के साथ हो, कोई काम चल रहा हो और उसका उसके साथ संबंध है। जैसे बच्चे स्कूल जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं? बस से जा रहे हैं। आप लिख रहे हैं, किससे लिख रहे हैं? पेन से लिख रहे हैं। आप पढ़ रहे हैं, किससे पढ़ रहे हैं? किताब से पढ़ रहे हैं। तो क्रिया के साथ आपके पढ़ने का, लिखने का, जाने का, खाने का जिसका संबंध, मतलब क्रिया का संबंध जिसके साथ हो तो कौन सा है? करण कारक। इसी से होता है संबंध, क्योंकि यही होता है साधन। ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। करण का शाब्दिक अर्थ क्या है? करण का शाब्दिक अर्थ बताइए। साधना है, साधन है, सधना है या कोई नहीं है? करण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? करण का शाब्दिक अर्थ होता है साधन। अभी मैंने आप लोगों को बताया है, साधन है जिसकी सहायता से कार्य होता है संपन्न। अपादान कारक में कौन सी विभक्ति, अच्छा अपादान कारक में से विभक्ति का अर्थ क्या है? अपादान कारक में जो से विभक्ति है इसका क्या मतलब आता है? अलग होना, दूसरे में कह रहा अलग होना और डरना, तीसरे में कह रहा है जुड़ना और चौथे में कह रहा है इनमें से कोई नहीं। याद रखिएगा अलग होना, डरना और तुलना, ये सब क्या हो जाते हैं? ये सारे हो जाते हैं आपके अपादान। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। विभक्ति का अन्य नाम बताइए बच्चा लोग, विभक्ति को अन्य किस नाम से जानते हैं? उपसर्ग, परसर्ग, प्रत्यय या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता है, बता चुकी हूँ, बहुत ही शानदार है। उपसर्ग और प्रत्यय तो किसी शब्द के आगे, ये आगे जुड़ता है, ये पीछे जुड़ता है, तो यहाँ पे उत्तर क्या होगा? परसर्ग हो जाएगा, परसर्ग हो जाएगा। राधा ने नृत्य किया में कौन सा कारक है? राधा ने नृत्य किया, इसमें कौन सा कारक है? कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक या कोई नहीं। तो आप सभी को पता है नृत्य कौन कर रही है? राधा। तो राधा क्या है यहाँ पे? कर्ता है, तो ये कर्ता कारक हो जाएगा। कारक को प्रकट करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले चिन्ह को क्या कहते हैं? कारक को प्रकट करने वाले चिन्ह को क्या कहते हैं? विभक्ति, क्रिया, करण या संप्रदान। तो आप सभी को पता है कारक को प्रकट करने वाले चिन्ह को कहते हैं विभक्ति। ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। अमेरिका से भारत को आर्थिक सहायता दी, अमेरिका ने भारत को आर्थिक सहायता दी, वाक्य में कौन सा कारक है? संप्रदान कारक, अपादान कारक, करण कारक या है आपका अधिकरण कारक? बताइए।
अमेरिका ने भारत को आर्थिक सहायता दी। तो याद रखिएगा ये है आपका संप्रदान कारक। को के लिए आपका क्या हो जाता है, ये हो जाता है आपका संप्रदान कारक, जो कि यहाँ पे कर्म नहीं है बल्कि सहायता कर रहा है, मदद कर रहा है, प्रदान कर रहा है, तो संप्रदान कारक हो जाएगा। अशोक माँ के लिए दवाई लाया, वाक्य में कौन सा कारक है? अशोक माँ के लिए दवाई लाया, संबंध, संप्रदान, अपादान या अधिकरण। तो आप सभी को पता है को के लिए जो कार, कारक चिन्ह है किसमें होता है? संप्रदान कारक में होता है। इसमें अशोक अपनी माँ को दवाइयाँ प्रदान कर रहा है। अपना कार्य स्वयं करे, वाक्य में कौन सा कारक है? संबंध कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक या अधिकरण कारक। बताएँ अपना काम स्वयं करे, इसमें कौन सा कारक है? और आप सभी को पता है अपना काम खुद ही करने की बात की जा रही है, अपने काम से खुद का संबंध बताया जा रहा है, तो कौन सा होगा? संबंध कारक होगा। नेक्स्ट देखिए, हरि ने बैल को मारा, वाक्य में कौन सा कारक है? हरि ने बैल को मारा, इसमें कौन सा कारक है? तो हरि मार रहा है, किसको मार रहा है? बैल को मार रहा है, यानी कि कर्म कारक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो दो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से किसी अन्य शब्द के साथ संबंध या लगाव प्रतीत हो को क्या कहते हैं? बहुत ही शानदार प्रश्न है, एकदम कॉमन सेंस का। संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से किसी अन्य शब्द के साथ संबंध या लगाव प्रतीत हो उसे क्या कहते हैं? कर्ता कारक, कर्म कारक, संप्रदान कारक या संबंध कारक। तो आप सभी को पता है ये होता है संबंध कारक, क्योंकि यहाँ संबंध की लगाव की बात कर रहा है संज्ञा और सर्वनाम का, तो क्या हो जाएगा? संबंध कारक। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, वाक्य में कौन सा कारक है? सेकेंडों में उत्तर आना चाहिए बच्चा लोग। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक या कोई नहीं। तो आप सभी को पता है वो किससे काट रहा है? कुल्हाड़ी से काट रहा है। उसके लिए साधन कौन सा है? कुल्हाड़ी। कुल्हाड़ी नहीं होता तो पेड़ नहीं कटता, तो पेड़ काटने के लिए जिसका उपयोग कर रहा है वो है साधन, और साधन है कुल्हाड़ी, और साधन किसमें आते हैं? करण कारक में आते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। अब आए पेन से लिखता है तो भी करण कारक है। सब मैं मोबाइल से पढ़ा रही हूँ तो मोबाइल आपके लिए करण कारक है, मोबाइल से बात कर रही हूँ तो करण कारक है, क्योंकि मोबाइल ही साधन है। लोगों ने चोर को मारा, वाक्य में कौन सा कारक है? लोगों ने चोर को मारा, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक या कोई नहीं। तो आप सभी को पता है लोगों ने किसे मारा है? चोर को मारा है। तो यहाँ पे चोर को मारा इसलिए क्या हो गया? कर्म कारक हो गया है। ऑप्शन नंबर जो दो है बिल्कुल सही है। हिंदी में कितने कारक हैं? सात हैं, आठ हैं, छः हैं, नौ हैं। बताएँ हिंदी में कितने कारक हैं? और आप सभी को पता है एकदम आसान सा प्रश्न है, हिंदी में आठ कारक हैं। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से किस वाक्य में कर्म कारक है? इसमें से बताना है किस वाक्य में कर्म कारक है। वह दिन में आएगा, भूखों को खाना खिलाओ, पेड़ से पत्ता गिरा और मैं घर पर जाता हूँ। बताएँगे इसमें किसमें है आपका जो है कर्म कारक, और ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें आपका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है। भूखों को खाना खिलाओ, भूखों को खाना खिलाओ, इसमें है आपका कर्म कारक। पेड़ से पत्ता गिरा, इसमें तो अपादान है, वह दिन में आएगा, ये सब आपके कर्म नहीं है, तो आपका दूसरा बिल्कुल सही है। राधा कलम से लिखती है, किताब से पढ़ती है, वाक्य में कौन सा कारक है? संबंध कारक, संप्रदान कारक, करण कारक या अधिकरण कारक। तो मेरे बच्चों के लिए तो बिल्कुल नैनो सेकेंड वाला हो गया है प्रश्न। तो अगर आपने डिटेल क्लास देखे रहे होंगे तो आज के क्लास आपको बिल्कुल भी हार्ड नहीं लगा होगा और आगे के प्रश्न भी आपको हार्ड नहीं लगेंगे अगर आपने डिटेल क्लास को देखा होगा। अगर नहीं देखा होगा तो समस्याएं होंगी और फिर उन समस्याओं का समाधान आप ही कर सकते हैं। आप पढ़ाई कीजिए, मेहनत कीजिए, रिवीजन कीजिए। तो यहाँ पे साधन से काम चल रहा, बिना कलम के लिखा नहीं जा सकता, बिना किताब के पढ़ा नहीं जा सकता। तो किताब और कलम क्या है? साधन है किसी काम को संपन्न करने का। और जहाँ साधन हो वहाँ होता है करण, क्योंकि करण के में ही के द्वारा, द्वारा जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो उम्मीद है आज की क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो ईमानदारी पूर्वक शेयर और लाइक कमेंट जरूर किया करें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसे ही शानदार प्रश्नों के साथ। Thank you, thank you so much.